हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज आप सभी को एप्लीकेशन लिखना सिखाएंगे। फ्रेंड्स, एप्लीकेशन सिंपल भाषा में किस प्रकार से लिखा जाता है आपको यहाँ पे बताएंगे। Friends, write an application to your principal for full fee concession. अपने प्रिंसिपल को फीस माफ़ी के लिए आप एप्लीकेशन किस प्रकार से लिख सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, पहले आप क्या लिखेंगे, यहाँ पे लिखिएगा टू, ठीक है, यहाँ पे लिखिएगा टू और यहाँ पे कामा दे दीजिएगा। अब यहाँ से नीचे से लिखिएगा द प्रिंसिपल, द प्रिंसिपल, और फिर इसके बाद यहाँ पे कामा दीजिएगा। फिर इसके बाद आप अपने कॉलेज का नाम गवर्नमेंट, गवर्नमेंट इंटर कॉलेज, और फिर इसके बाद यहाँ पे कामा दे दीजिएगा। फिर यहाँ पे अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम यानी कि जो लिखना होगा लिख लीजिएगा। चलिए यहाँ पे लिख देते हैं गाज़ीपुर, ठीक है। और यहाँ पे आप क्या कीजिएगा, फुल स्टॉप दे दीजिएगा, ठीक है। फिर इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, आपको क्या करना है, यहाँ पे सब्जेक्ट लिख दीजिएगा, ठीक है। सब्जेक्ट मतलब किस पे आपको लिखना है, सब्जेक्ट। सब्जेक्ट में देखिए फ्रेंड्स, फुल फी कंसेशन पे लिखना है, तो आपको फुल फी कंसेशन लिख दीजिएगा यहाँ पे, फुल फी कंसेशन, कंसेशन, ठीक है। और यहाँ फुल स्टॉप कर दीजिएगा। अब देखिए फ्रेंड्स, आपको लिखना है तो यहाँ पे लिखिएगा सर, ठीक है। यहाँ पे आप लिख दीजिएगा इसके नीचे से सर, ठीक है। और यहाँ पे आप कामा दे दीजिएगा इस तरह। अब इसके नीचे से लिखिएगा most respectfully, respectfully I beg to say that, to say that, ठीक है। फिर यहाँ से अब यहाँ से लिखिएगा I come from a poor, a very poor family, family, फिर यहाँ फुल स्टॉप। फिर इसके बाद लिखिएगा माई, ठीक है। माई के बाद यहाँ से लिखिएगा कि my father is a peon in a private, private, in a private firm, ठीक है। फिर यहाँ पे फुल स्टॉप कर दीजिएगा फ्रेंड्स, ठीक है। फिर यहाँ से लिखिएगा he get he gets only rupees, अब यहाँ पर six thousand P M per month, P M का मतलब पर मंथ है फ्रेंड्स, फुल स्टॉप कर दीजिएगा। फिर इसके बाद यहाँ से लिखिएगा ही हैज़ ए बिग, ठीक है, बिग लिख दीजिएगा, फैमिली, फैमिली टू सपोर्ट, सपोर्ट, ठीक है, यहाँ फुल स्टॉप कीजिएगा। फिर यहाँ लिखिएगा he can not, he can not pay my, my, यहाँ पे लिख दीजिएगा फीस, ठीक है, यहाँ पे फुल स्टॉप कर दीजिएगा फ्रेंड। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से अब इसके नीचे से लिखिएगा kindly, kindly grant me full free ship, free ship so that, so that, अब यहाँ से लिखिएगा देखिए सो डैट आई मे, आई मे कंटिन्यू माई स्टडी, स्टडी, यहाँ फुल स्टॉप कर दीजिएगा, ठीक है। अब इसके नीचे से आप यहाँ से लिख दीजिएगा थैंक्स, ठीक है, जो काइंडली लिखे वहाँ से लिख दीजिएगा टी एच ए एन के थैंक्स, और यहाँ पे कामा कर लीजिएगा। फिर यहाँ से आप लिख दीजिएगा वो yours obediently, yours obediently and ली, कॉमा करिएगा, यहाँ पे यक्स वाई जेड, यानी कि नाम नहीं लिखना रहता है तो यहाँ पे यक्स वाई जेड लिख देंगे आप। और किस क्लास में है क्लास भी लिख सकते हैं, C L A double S class, यहाँ पे जिस क्लास में आप पढ़ते हो क्लास लिख दीजिएगा। फिर यहाँ पे आप क्या कीजिएगा, यहाँ पे अपना डेट डाल दीजिएगा, ठीक है, डेट, जिस डेट को आप एप्लीकेशन लिख रहे होंगे यहाँ पे डेट डाल दीजिएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से आप सिंपल भाषा में एप्लीकेशन लिख सकते हैं। तो फुल फी कंसेशन के लिए, फीवर के लिए, छुट्टी के लिए, जिस पे एप्लीकेशन लिखना होगा फ्रेंड्स, इस प्रकार से आप सिंपल भाषा में लिख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें।